Cause I just wanna go, go, go to the deep end. I just wanna go.
अगर फ्रेंड्स आपके पास है सैमसंग का गैलेक्सी एम फोर्टीन और इस फोन में आप किसी भी ऐप्स की नोटिफिकेशन को बंद करना चाहते हो तो चलिए जानते हैं इस वीडियो के अंदर कैसे नोटिफिकेशन को बंद कर सकते हैं। आपको बहुत सारी ऐसी नोटिफिकेशन हो रही हैं, अपना कंट्रोल बार आप किसी के सामने ओपन नहीं करा सकते, जो नोटिफिकेशन पैनल है इसको किसी के सामने आप ओपन नहीं करा पा रहे हैं, कुछ गंदी नोटिफिकेशन आपकी ऑन हो गई है तो उनको कैसे बंद करना होता है चलिए आज के इस वीडियो में जानेंगे। हमारी फोन की जो सेटिंग रहेगी उसके लिए हमें वो ओपन करनी है। सबसे पहले यहाँ कुछ इस तरह से उसका इंटरफेस आपको शो हो जाता है। अब आपको यहाँ देखने को मिलेगा नोटिफिकेशन, इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पे एक और अमेजिंग फीचर के बारे में आपको बता दूं, शायद आपको नहीं पता हो, तो यहाँ पे ब्रीफ ऑफ पॉपअप एक सेटिंग नजर आ जाती है, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ देखने को मिलेगा एड्स लाइट स्टाइल, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे कुछ स्टाइल आपको देखने को मिलती है, जब नोटिफिकेशन आएगी उनमें आप इनको ऐड कर सकते हो। जैसे कि इसको सेलेक्ट किया तो यहाँ कुछ तरह से स्टाइल देखने को मिलेगी, इसको सेलेक्ट कर देंगे तो यहाँ पे आप कुछ इस तरह से देख सकते हैं, जब भी नोटिफिकेशन आएगी तो इस तरह से इंटरफेस सामने आपके आ जाएगा। इसका कलर भी आप चेंज कर सकते हैं, जैसे कि अब मैंने रेड सेलेक्ट कर दिया है, अब आप रेड कलर की जो नोटिफिकेशन के साथ साथ जो इफेक्ट्स हैं वो नजर आ जाएंगे। या एडवांस पर क्लिक करके आप इसका कलर वगैरह कितना टेम्परेचर कितना कम ज्यादा रखना चाहते हैं यहाँ का सेट कर सकते हैं। अब चलिए बताते हैं आपको नोटिफिकेशन कैसे बंद करनी है। तो यहाँ से वापस आ जाएंगे। इसके बाद देखने को मिलेगा आपको नीचे की ओर, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा इन क्लाउडेड एप्स, इस पर आपको क्लिक करना होगा। जिन ऐप से आपको नोटिफिकेशन आती है वो सभी अवेलेबल हो जाते हैं। अब जो गंदी नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल रही है वो सिर्फ आपके क्रोम ब्राउजर से मिलती होंगी, तो ये आपको यहाँ से डिसेबल कर देना है। अगर कोई और ब्राउजर से शो हो रही है आपको तो यहाँ पे वो ब्राउजर देखने लगे, जैसे कि यहाँ पे इंटरनेट भी है, इससे भी शो हो सकती है अगर आपने यहाँ पे इसका यूज किया होगा तो इस तरह से आप बंद कर सकते हो। अगर किसी और अदर ऐप्स की नोटिफिकेशन बंद करना तो यहाँ पे आ जाना है, यूट्यूब की बंद कर सकते हैं या फिर किसी और ऐप्स की करना चाहें, व्हाट्सअप, फेसबुक, इस तरह जिसकी बंद करना चाहें यहाँ आके सेलेक्ट कर लीजिए, वो आपकी डिसेबल हो जाएंगी। तो इस तरह से फ्रेंड इस फोन के अंदर Notification setting को आप कर सकते हैं, मैनेज बहुत आसानी से कर पाते हैं। I hope दोस्तों आपको ये वाला वीडियो काफी अच्छा लगा।